यह देखे चारो तरब वो हील देखिए वो बाहत दखिए यह हवा देखिए अब नूडल डालने के बारी है और ये गया नूडल students xxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxxx वेल्कम टू फूट्रेली फूट्रेवल लाइफस्टैल मैं सुमित आपका दोस्त और होस्त फ्रम नम्म और नम्म बैंगलियोर आपका स्वागत करता हूं आज हम जाने वाले हैं एक नई जगा पर नया एक्सपिरियंस के साथ अगें विट एक कार हमारा जो कार केम्पिंग क जो सेटब उसके साथ रश्मिता भी है मेरे साथ और हम आज सोच रहें कि जो जगा है कैम्पिंग की जगा है वह एक हिल के नीचे है तो वहाँ पर हम अपना कार कैम्पिंग सेटब बनाएंगे वहाँ पर खाना बनाएंगे और होफुली आप देख रहें कि यह ऐसा ही और आप चलिए आपको दिखाता हूँ आप पर कैसा क्या मिलता है कैसा सेटब होता है क्या मस्ती होता है बने रहेंगे वापस हम आगे अपने वाले नाइस रोड के उपर और टोल केट क्रॉस हो चुका है तो जैसा मैंने कहा था कि हम जाने वाले हैं एक ने कैंप साइट में तो यह जो कैंप साइट है जो आपको मैंने कहा था कि यह एक हिल के साइड में है तो यहाँ पर पानी शायद ना मिले तो यह चारो तरफ कवर रहेगा हिल से और यह बड़ा से ग्राउंड है और हमारे घर से अभी वाले घर से, that is around 60 km और टाइम का हिसाब से बताओं तो 1 hour 45 minutes दिखा रहे है Google Map ले हिसाब से रास्ता अच्छा ही लग रहा है और मौसम क्या बताओं एकदम बादल है दूप नहीं है जो भी बोलो दूप नहीं है बादल है और अच्छा लग रहा है एकदम कैंपिंग वाला महौल है तो बने रही है हमारे साथ देखे आप जब हम पहुंचते हैं वापर कैसा लगता है तो देखे दोस्तों जिस बात का मैं जिकर कर रहा था धूप नहीं है बादल है बारिश आ चुकी है और चिट्टी भी पूरा भीग चुका है आप देख सकते हैं विंड्शेल में पूरा अभी अभी पूरा एकदम सड़नली बारिश स्टार्ट हो गई है और आज तो पहुत ही मज़ा आने वाला है मुझे लग रहा है वहाँ अभी धुवादर बारिश होगी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है हम अपना पॉंचो पहन का वहाँ पर मस्ती करने वाले हैं आज जो भी प्लान है वो तो होगा जरूर कि यहां पर नाइसोड में हम जब जा रहे हैं तो वहां पर मैसूर रोड के लिए जो टर्निंग है वहां पर आपको लेट लेना पड़ेगा और यहां से और 30 किलो मेटर एक्जाक्ली हमारे कैंप साइट तक यहां पर थोड़ा ट्राफिक में लेगा जब यह हम लेफ टन लेते हैं जो कि एक्सपेक्टेड है यह हमेशे ट्राफिक रहता है बैंगलोर मैसूर रोड और फिर आगे बढ़ते हैं अभी हम पहुंच गए हमारे जो कैंपिंग लोकेशन पर है और बस शार सो मीटर है यहां पर और आप देख से दिचार अतरे विकदम जंगल वाला एरिया है वही पर और बादल है जाहे जो मैंने गहाँ दा पारिस होने की आशंका है और हरियाली हरियाली पर मनलब जो व्यो आ रहा है वहां से मैं देखरा हूं लास्ट 25 किलो मिटर से ऐसा ही है दोनों तरफ हरियाली हरियाली तो अभी अलमस्ट अब एक राइट टन लेंगे 200 मेंट और उसके बाद हमारा जो camping location वो आ जाएगा और यह सावंदूर का hill है right side में और उस hill के नीचे ही हम अपना camping plan करेंगे आज तो वहाँ पर हमने एक spot book किया हुआ है वहाँ पर हम अपना car camping करेंगे और यह राइट टन हमें लेना है बस अभी सीधा और हमारा camping site सामने ही होगा इस location का नाम है camp vagabond हमने यह online book किया है मैं link आपको दे दूँगा पर हैड यह 1000 रुपीज चार्ज करते हैं bring your own tent का तो आप भी अगर आना चाहते हूं तो आप इसको book कर सकते हो और अपने साथ अपना camping setup आप लेके आओ यहाँ पर खुद setup करो खाना बनाओ और रास्ते एकदम बहुत ही बढ़िया है कोई problem नहीं है और आपर देखी रहे हो हर्याली हर्याली दोनों तरफ और यह रहा camp vagabond कि अगर दोस्तों हम पहुंच गए है हमने कैंप साइट में और यह और एक दोस्त हमें मिल चुका है और यह बहुत ही उतावला हो रहा है खेलने के लिए अभी हम पहुंच चुके हैं तो आप देखें गाड़ी यहां पर है और वह पीछे हिल है तो मैं बोल रहा था कि हील के नीचे हम कैंपिंग करने वाले और यह बड़ा से रिया है बहुत ही मज़ा रहा यहां पर हावा भी चल रही है और बादल भी है और हमारा यह नेया फ्रेंड भी है तो चलिए अभी हम कैंपिंग सेट अप करते हैं फिर आप से मिलते हैं तो दोस्तों देखिए आप कैंपिंग सेट अप हो चुका है वही वाला गाड़ी के साथ टर्फलिन लगाना और हमारा टेबल चेयर कोकिंग के लिए वह कुक टॉप और सब सेट हो चुका है अभी हम यहां पर थोड़ा प्रॉपर्टी को एंजॉय करेंगे क्योंकि आप मेरे पीछ आप देख सकते हैं अगर आपको दिख रहा होगा तो बारिस भी आ चुकी है बादल एकदम घने हैं और चारों तरफ का नजारा देखिए आपक अब दिख रहा होगा अधेको वह लग रहा है कोई खड़ा है वहाँ पर एक पथर का एक स्ट्रक्चर बढ़ा है बहुत ही अच्छा लग रहा है तो अभी हम दोनों यहां पर प्रॉपर्टी को घूमेंगे यहां पर थोड़ा एंजॉय करेंगे फिर खाना पीना बनाएंगे अभी तो भूख नहीं लग रहे हैं इतना अच्छा सा अपने जो आपने आगे यहां पर आम अंदर बैठेंगे और अभी थोड़ा एंजॉय करेंगे विलते हैं आप से थोड़े के बाद जब हम खाना बनाएंगे का मुझा से नहीं भूड़ा थाव करेंगे यहांगे झाल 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 पाहड इधर पेड़ पॉद्धे यहां पर हमने कुछ एक घंटा लगव यहां पर रेस्ट किया यहां का नजारा एंजोई किया आपने भी एंजोई किया हो गया शामने पाहड इधर पेड़ पॉदे और इनका जो प्रॉपर्डी है बहुत ही खूबसुरत है और अभी हो चुके हैं साड़े दो बजे और अभी हमें भूग भी लग रही है तो चलिए फटा फट खाना बनाते और आप देखिए आज खाने में क्या बनने वाला है चलिए तो आज बनने वाला है एग नूडल्स और उसके साथ गोभी मंचुरियन तो अभी हम नूडल्स को बॉइल करेंगे और उसके बाद इसका प्रॉसेस टाट करते हैं तो कड़ा ही हम लेके आए हैं इसमें नूडल्स को बॉइल करेंगा और इसमें छान लेंगे चलिए तो ये रहा हमारा चिंग्स का नूडल अब इसको बॉल करेंगे पानी उबल चुका है इसमें पुरत डाल दूँगा मैं और यह बचाप उचा जो पीसें से वंट नो प्लास्टिक प्लास्टिक जाएगा हमारे डस्ट बिन में हिए जब ही हम जाते हैं तो केरी करके लेकर जाते हैं पार कोछ भी प्लास्टिक वगरा तो सब्सक्राइब Gobiernorose प्लास्ट वाक गाजर काट लिया है अभी काप्सिकम काटेंगे और पस देन नूडल प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे चलिए यह अभी नीचे गिर जाता तो क्योंकि नूडल्स बनने वाला है तो इसको लंबा लंबा काटेंगे देखिए यह नूडल अभी बॉइलिंग पॉइंट पार चुका है जादा नहीं बॉइल करना ने तो क्या है कि उपर एकदम मुशी मुशी बन जाएगा तो इसको थोड़ नूडल्स बन चुका है अभी इसको बंद कर देते हैं फटा फट इसको निकाल देते हैं तो क्या कि फिर से मुशी मुशी बन जाएगा तो इसको थोड़ा थंड़ा पनी डाल देते हैं अभी कि वजड़ कि देते हैं थोड़ा मुशी बनाओ़ाज कर प्याद़ कि नुच्छा प्राद़ाई तो कि पसे मुशी अचिक हैं फटिड़ाई फ्या कर दोड़ान है प्र दोड़ाज ठहल झाईड़ कि उसेते हैं प्रत उड़ाईवाभी प्रवान प्रविल तो दोस्तों देखे सब्जी तो थोड़ा हाफ को खो गया है और आज देखे कितना हवा चल रहा है और यह जो विंड प्रोक्टेटर है ना आज बहुत साथ दे रहा है नहीं तो आज खाना नहीं बना सकते पूरा यह टर्पलिन यास पूरा एकदम उड़ जा रहा है तो अभ फटा-फट इसमें डाल देंगे यह गया एक यह गया दूसरा और यह गया तीसरा माइटी एग और अंडे के स्वात के हिसाब से थोड़ा सा नमक क्योंकि सब्जी में मैंने नमक डाल दिया था पहले से और इसमें देखे चुट की भरणा पक थोड़ा उपर से ऐसे स्प्र प्रिंटल कर देंगे और अंडे को पूरा एक दम भूर जी नहीं बनाने इसको थोड़ा सा बड़ा बड़ा पीसेस रखना तो थोड़ा से हलके हाथों से में इसको तोड़ देता हूं और इसको वैसा ही छोड़ दूंगा ताकि एक बड़ा सा ओमलेट टाइप कब बंजे और फिर इसको मिक्स कर दें देखिए फिर से हवा चल रही है इसको यह बचाते बचाते और अंडे को हलके हाथों से मिलाते मिलाते नहीं तो कि फिर से भूर जी बन जाएगा और अश्मीदा मुझे मारेगी इसको थोड़ा सा ऐसा ही एक मोटा सा ओमलेट की तरह बनाना है और बाहर का नजारा क्या बताओ मैं अगर आप यहां पर होते मेरे साथ नहीं आता तो आपको भी मज़ा आता हंडेड परसंट मज़ा आता इस चारों तरह वह बादल देखिए यह हवा देखिए यह एंटिक पीस वाला लैंटन देखिए जो उन्हें लगाई प्रोपटी म है इनका डीटल में आपको दे दूँगा आपके इनको कॉल करके आप डीटल ले ले लेना उनसे चलिए दोस्तों अब नोडल डालने की बारी है और यह गया नोडल्स यह गया नोडल्स आइधिंक पूरा ज्यादा हो जाएगा क्या लगता है इतना ट्रीक है नहीं हाँ इत इसमें थोड़ा सा ब्लेक पेपर आपको जितना तीखा पसंद है आप उतना डालना कोई वांदा नहीं और थोड़ा सा सोया सोस अबस अब है जो सॉल्ट मैंने सबजी में और अंडे में डाला था ज्यादा हो जाएगा शायद थोड़ा सा डाल देता हूं पर लोग केस है तो इसको थोड़ा तोड़ना पड़ेगा और कोई चारा नहीं है क्योंगे आज पैन नहीं है यह जो पर जो स्ट्रीट स्टैल नूडल होता है ना आज यह कुछ वैसे ही बनने वाला है यह रहा अंडा नूडल्स बन चुका है इसको अलग से निकाल देंगे क्योंकि इसके बाद हमको बनाना है गोबी मंचूरियन यह जितना दिखने में अच्छा दिख रहा है टेस्ट में अच्छा हो रस्मिता बताएगे क्योंकि मैंने बनाया है तो मुझे टेस्ट का हक नहीं है जो सामने वाला है वही बताएगा टेस्ट में कैसा है और इसमें जो भी जो रसीडियों बचा इसको निकाल देंगे नहीं तो क्या है कि नेक्स्ट आइटर में यह जल जाए अब चलते चलिए बनाते हैं गोबी मंचुरी मिए देखिए गोबी को हम तल के घर से लेक आए गये थे अभी इसको फटा फट इसको मिलाएंगे और खाना स्टार्ट करते हैं बहुत बोख लेग रही है कि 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 क क क क क क क क क झाल झाल तो ये लिज़े रोस्तों गोपी मांचूरियन रेडी है, हमारा नुडल्स भी रेडी है, अभी चलिए गर्मा गरम इसको प्लेट में परोष्टे हैं और रश्मिता टेस्ट करके बताएगी कैसा है टेस्ट में चलिए कि उचलिए पहले मंचूरियन को परोस्ते हैं और ये चार पिस रश्मिता के लिए और चार पिस मेरे लिए बाकी तो रख दिया है बाकी तीन है इसको बाद में रिफिल करेंगे और ये रहा अब जो एग नूडल्स है कैसे लग रहा है रश्मिता मस तो दिख रहा है अभी टेस्ट करने से पता चलेगा कैसा है चलो प्लेट भर गया लेकिन तो चलिए आप इसको एंजोई करते हैं तो अभी रश्मिता बताएगी टेस्ट करके बोलो पहले खाने तो दो बोलो मतलब केसे एक ब्लंडर है हम पोर्क लाहना बूल गए तो स्पून से ही नूडल्स खाना पड़ेगा कि वाव सुमित मास्त बना है अच्छा है नूरस मस्त बना है अभी मंचुरिय का बारी खोटे जाने के ज़रूरत नहीं है नहीं पही आओ सुमित को बोलो बना है और खाओ तुमित बहुत अच्छे चाइनिज बनाता है याम है आओ टेस्ट कर आओ अच्छा बना है ना यम है सबकुस परफेक्ट है और मुझे जैसे पसंद है पूरा एक प्रॉपर इसे है पीसे में मुझे वैसे पसंद है कि अब इस लंबलंब खाने में ही मजा आता है अब फटा फट खाती हूं है थंडा हो जाएगा तो मजा नहीं आएगा कि अब जंब नहीं है उम्में पुरा खत्म कर लोंगे समिद आज अपना भी लेके और अब ही मेरी बैरी रोलस अच्छा है गोवी मंचुरियन भी अच्छा है बहुत अच्छा है तो चली दोस्तो हम अपना लांच खतम करते हैं और उसके बाद आप से मिलते हैं शाम का ब्लांचा बनाएंगे दोस्तों लांच हो चुका है और नूडल्स और गोवी मंचुरिया बहुत ही टेस्टी था रश्मिदा ने भी अप्रूव कर लिया अब हम यहां पर आदा घंटा बैठे थे यहां पर हवा का मजा ले रहे थे नजारे को भी एंज़ोई कर रहे थे तो चली आपको अभी प्रॉपर्डी का टूर भी करवा देते हैं इनका जो कॉट्टेजेस है डॉर्मेट्रीज है उसको भी आपको दिखा देते हैं चलीए यह जो लोकेशन है यहां पर इनका एक डाइनिंग एरिया है यहां पर बाबी क्यों वगएर वो करते हैं और उसके नीचे ही ठीक नीचे यह वाश्रूम एरिया है और अब इस तरफ अगर आप देखोगे तो यहां पर देखें यहां पर डॉर्मेट्रीज है यहां पर भी कैंपिंग कर सकते हो और यहां पर देखिए मैं पीछे आ गया हूँ पहले हम वहां खड़ा था जहां पर हमारी गाड़ी है यह वाला और यह वाला दोनों डॉर्म है और उस तरफ कॉटेजेस हैं वो उसको भी आप बुक कर सकते हो यहां पर भी एक डाइनिंग एरेन उन्हों बना कर रखें जो यहां पर वो काटेजेस लेंगे उनके लिए तो यह बहुत ही बड़ा एरिया है चारों तरफ आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा है अगर आप ग्रूप में भी आऊगे तो आपको बहुत पसंद आएगा अरे वो नहीं है वो जाने का रास्ता नहीं है अच्छा यह स्वियम्uuुल है पानी लेकिन लग तो रहा है यह स्वियमिंग पूल है लेकिन यहां पर पानी नहीं है वहां पर एक खान डाइनिंग सोड़ा भी देशता है वहां पर शोप खुलेंगे लोग नहीं है अएंगे तो खुलेंगे ज़ा तीर चलते हैं अभी और यहां से पाहड बोर अच्छा देख रहा है देखिये कितना ही खुबसुरत है यह पाहड और यहां पर बादल एकदम मस्ट एकदम ढखके है और पूरा प्रॉपर्टी यहां से में आपको दिखाता हूं बहुत ही खुबसरत लग रहा है और इस जगा पर यहां पर देख रहों यहां पर कैंप फायर लोकेशन है कितना बड़ा एरिया है देखिए वाव मस्ट दिख रहा है सामने पाहड यहां पर कैंप फायर ऐसे उड़ी लगा के वहां बहुत ही घुबसरा थे यह बहुत अच्छा है यहां से पूरा दिख रहा है हां पूरा प्रोपर्टी दिखेगा वहां पर ग्रीन पैच है यह वाला पूरा यह वाला यह वाला पर यहां पर यह पूरा यह पूरा यह पूरा यह पूरा एक ही गेस्ट है और जो भी यह प्रोपर्टी बहुत ही खूबसर है तो यही है प्र आपको शेयर कर दूगा और नीहाइटी वी खुबसरा थे जरूर आना बहुत अच्छी जगा बहुत खुबसरा थे तो दोस्तों हम खाना खाने के बाद थोड़ा रेस्ट करने के बाद यहां बैडमिंटन भी हमने खेला बहुत अच्छा लगा पर बारिश में धोका देदिया बीच में दोका ने दिया बारिश ने जिस टाम में का तो अभी आ गया अब देख रहें बारिश जमा जम हो रही है तो इसलिए हम अपना कॉफी मेरा कॉफी है रश्मिता का होट चोकलेट हम बना के उनका कीचेन ही रहे है वहाँ पर बैठेंगे और सामने का पाहड को एंजोई करेंगे आप भी देखिए आपको भी बहुत मजाने वाला है और इस बारिश में होट चोकल ते है जाली है